अबे जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकल ला है सो हेलो फ्रेंड आप सभी कल स्वागत है एक और न्यू वीडियो में तो दोस्तो कैसे हो आप सभी उमीद है आप सभी बढ़िया होंगे तो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अब बोट लुनर विजटा स्मार्ट वॉच की तो अरे यार स्मार्ट वॉच कहां गी यह जा हो गया फिल्हाल अपनी कैप यहां पर है इसको पहन लेते हैं तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं बोट लुनर विजटा या बोट लुनर मिराज आप इसे कुछ भी कह सकते हो अगर आप इस स्मार्ट वॉच को फिलिफ कार्ट से पर्जेज करते हो तो यह आपको बोट लुनर मिराज के नाम से मिल जाएगी और अगर आप इसे Amazon से परसेज करते हो तो फिर ये आपको Boat Lunar Vista के नाम से मिल जाएगी तो फिलहाल के लिए मेरी Smart Watch कहांगी तो फिलहाल के लिए अपनी Smart Watch ये रही तो दोस्तो ये है Boat Lunar Vista आप देख सकते हो ये मैंना ये Amazon से परसेज की है तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस Smart Watch में आपको क्या-क्या Features मिल जाते हैं क्या आपको इस Smart Watch को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए आपका पूरा Confusion दूर हो जाएगा तो दोस्तो जिसके लिए आपको वीडियो को बिना Skip किये हुए एंट तक जरूर देखना है तभी आपको पता चलेगा और दोस्तो बात की जाए इस Smart Watch की प्राइज की तो ये Smart Watch आपको 1,899 रूफी में ये वाच मिल जाएगी और बाकी On Box इस वाच का प्राइज आपको 8,000 देखने को मिल जाएगा लेकिन इतनी expensive ये आपको वाच नहीं मिलेगी तो लगवग आपको 1,900 रूफी में ये वाच मिल जाएगी और अगर आप इसे sale time पे परज़ेज करते हो तो definitely आपको काफी सारा discount मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों बाकी जादा time waste ना करते होए इस वाच की unboxing करते हैं और हाँ guys unboxing करने से पहले अगर आपने अभी तक channel को subscribe नहीं किया तो यार फटा-फट से subscribe कर दो और वीडियो अच्छी लगते ही हो तो यार वीडियो को like करना तो बनता है तो like भी कर देना ठेक है तो चलो यार box को open गरते हैं तो चलिए दोस्तो boat lunar vista की unboxing करते हैं तो आप देख सकते हो box कुछ इस तरह का है और box में मैं आपको इस watch के specification बता देता हूँ आप देख सकते हो यहाँ पर सबसे पहले आपको advanced bluetooth calling का feature मिल जाएगा always on display smart watch में मिल जाएगा AI watch assistant 100 plus sports mode आपको देखने को मिल जाएगे heart rate and blood oxygen monitoring भी आपको इसमें मिल जाएगी साथ में cloud and custom watch faces भी मिल जाएगे और call test and social media notifications IP67 and dust splash and sweat resistance आपको इसमें मिल जाएगी और android 7.0 चलिए ठीक है सारे feature मुझे फिलाल अच्छे लग रहे हैं और क्या ये features इस smart watch में है या नहीं ये तो इसको unbox करने पर ही पता चलेगा चलिए बाकी आपको box में आपको इसका price बता देता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हो 7,999 रूफेज यानि की 8,000 रूफेज इसका box पे price लगा हुआ है लेकिन इतना expensive ये नहीं है मैंने आपको price बता दिया है बाकी sale time पे आपको और भी ज़्यादा discount मिल जाएगा तो चलिए दोस्तो इस box को open करते हैं अच्छा ये क्या यार मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा अच्छा ये इस तरह से निकलेगा और box में फिलाल और कुछ नहीं है इसको side में रखते है ये रही हमारी brand new boat smart watch तो boat lunar visitor या lunar मिराज हमें इसे कुछ भी कह सकते हैं और ये कैसे निकलेगी रुको guys यहाँ से निकलेगी I think तो guys यहाँ पर तो काफी सारी चीजे दी गई है तो सबसे पहले ना मैं सारी चीजे निकाल लेता हूँ यार इस watch को कैसे निकालना है एक मिनट I think इसको उपर निकालना है या तो यह कुछ इस तरह का box मिल जाता है और guys यह रही हमारी boat lunar visitor या boat lunar मिराज चलिए guys इसको बाद में देखते हैं सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर आपको smart watch को charge करने के लिए magnetic cable मिल जाएगी और यार यह तो इसके साथ चिप की हुई है तो इसको भी हम बाद में टेस्ट करके देखेंगे क्या यह work करती है या फिर ऐसे ही दे दी गई है और यहाँ पर आपको काफी सारे paper work मिल जाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हो औरे बापरे इसको देखने का भी अपना यह मज़ा है तो यहाँ पर boat के काफी सारे products दिये गए हैं आप देख सकते हो headphone दिये गया है यहाँ पर पता नहीं क्या क्या चीज़े दिये गई है मुझे इतना ज़्यादा पता नहीं है जो भी अच्छी है और यहाँ पर यह क्या चीज़े इस product comes with one year warranty तो यहाँ पर आपको one year manufacturer warranty के साथ यह product मिल जाता है तो warranty card आपको यहाँ पर मिल जाता है यह बड़िया बात है और साथ में आपको यहाँ पर काफी सारे card मिल जाते है और stickers अरे वाय यार boat ने तो मेरा दिल खुश कर दिया तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितने सारे stickers दिये गए है चलिए फिलहाल इनको साइड में रखते है और यहाँ पर आपको एक और जनम पत्री का मिल जाती है तो यहाँ पर आपको इस boat की smart watch को कैसे यूज करना है पूरी detail यहाँ पर दी गई है तो भहिया यह जनम पत्री पढ़ते बढ़ते तो मेरा पूरा जीवन खत्म हो जाएगा तो फिलहाल मैं इनको देखने वाला नहीं हूँ इनको साइड में रखते है तो इतना तो मुझे पता है यार इसको कैसे connect करना है तो चलिए गाई सबसे पहले हम इसे open करते हैं तो यहाँ पर इसमें टेपिंग की गई है तो गाई इसको हमने कर दिया है रिमूव और यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर आपको एक और बोट का स्टिकर मिल जाएगा चलिए गाई इसको भी साइड करते हैं अरे बाप रे यार यह तो नहीं निकलता है एक मिनट अपने पास है बिल्ली का पंजाई यह देखिए जो मैं अपनी पडोस की बिल्ली से उधार लेकर आया हूँ रूखो यार एक मिनट यह यहाँ से इसको उपर करेंगे और गाईस यह रही हमारी बोट लूनर विजडा 1.52 वो इंचिस की HD डिस्प्ले आपको इसमें मिल जाएगी तो बागी देखो यार ब्लैक कलर में मैंने यह स्मार्ट वॉच परसेज की है तो लुक वाइस तो एकदम बढ़िया लग रही है और इसका जो स्ट्रेप है काफी बढ़िया मुझे लग रहा है क्वैल्टी एकदम बढ़िया यार एकदम मक्खन जैसा लग रहा है तो यहाँ पर कोई भी मुझे शिकायत का मौका तो यहाँ पर मुझे नहीं लग रहा है बोट ने यहाँ पर कोई भी शिकायत नहीं दी है यहाँ पर आप देख सकते हो बैक साइड में आपको कुछ इस तरह का इंटरफिस देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको चार्ज बीन दी गई है यहाँ पर सेंसर दिया गया है यहाँ से आप अपना हार्ट रेट चेक कर सकते हो और यहाँ पर बोट की ब्रेंडिंग दी गई है और साइड में आपको यहाँ पर मिल जाएगा क्राउन तो इसका क्या यूज रहेगा यह आपको पता चल जाएगा और यार मैंने इसकी स्क्रीन ना खराब कर दी मेरे हाथों मैंने थोड़ा ओइल लगा हुआ है जिस बजा से आपको कुछ स्क्रीन पर ओइल सा दिखाए देगा चलिये स्मार्ट वाउच को ओपन करते हैं और यहाँ पर मैंने इसको प्रेस कर दिया यहाँ पर हमारी स्मार्ट वाउच हो चुकी है ओपन तो यहाँ पर आप देख सकते हो यार यह देखिए तो guys अपनी smartwatch को मैं अपने phone के साथ connect कर लेता हूँ तो मैं देख लेता हूँ इसके लिए हमें कौन सी app डाउनलोड करनी है So friends मैंने अपनी smartwatch को अपने smartphone के साथ connect कर लिया है तो आपको अपनी watch को phone के साथ कैसे connect करना है मैं आपको बता देता हूँ तो सबसे पहले आपको शेटर को यहाँ पर इस तरह से on कर देना है तो यहाँ पर आपको QR code देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे आप यहाँ पर click करोगे एक मिनट यह रहा तो guys जैसे ही यहाँ पर आप click करोगे और आपको अपने phone से इसे scan कर देना है तो इसके बाद आपका play store open हो जाएगा जहाँ पर आपको boat wearable app देखने को मिल जाएगी जिसके बाद आपकी smart watch आपके smartphone के साथ connect हो जाएगी तो मेरी watch फिलहाल मेरे smartphone के साथ connect हो जुकी है बाकी आप देख सकते हो यहाँ पर आपको काफी सारे watch faces देखने को मिल जाएगे जो यहाँ पर crown दिया गया है यहाँ पर आपको साथ से आठ watch face देखने को मिल जाएगे यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे मैं crown को round कर रहा हूँ है यहाँ पर आप देख सकते हो यहां पर आपको different types के watch faces देखने को मिल जाएंगे बाकी app पर आपको 100 plus watch face smart watch में देखने को मिल जाएंगे वहां से भी आप watch में अलग अलग तरह के watch faces लगा सकते हो फिलाल बाकी check करते है smart watch में आपको क्या-क्या features मिल जाएंगे तो यहां पर आप देह सकते हो do not disturb यहाँ पर setting का option दिया गया है यहाँ पर check करते हैं तो guys सबसे पहले आपको यहाँ पर brightness का option दिखने को मिल जाएगा password do not disturb अरे यार इसका screen time ना बहुत ही ज़्यादा कम है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है जो main main चीजे हैं मुए आपको बता देता हूँ तो सबसे बड़िया बात मुझे smart watch में लगी always on display तो यहाँ पर आप always on display का use कर सकते हो तो यहाँ पर digital और analog दोनों ही smart watch का interface जो भी आप रखना चाते हो ना वो रख सकते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने फिलहार digital रखा है तो यह इसका always on display टाइम है तो यह हमेश्या on ही रहेगी जब तक आप इसे खुद off नहीं करते तो देख सकते हो यार कुछ देखने में कुछ इस तरह का लगता है तो आप देख सकते हो देखने में कुछ इस तरह से लगता है always on display तो बाकी अगर आप इसे off करना चाहते हो तो फिर से आपको यहाँ पर setting पर आना होगा और always on display कहां गया यह रहा इसे आपको off करना है बाकी analog dial आप देख सकते हो यह मैंने select कर दिया है analog dial पर आपको बता देते हैं और यह रहा इसका analog always on display तो यह भी देखने में काफ़े जादा प्यारा लग रहा है तो guys वैसे यह HD display है यह कोई AMOLED display नहीं है लेकिन देखने पर बिल्कुल भी पता नहीं चलता यार यह इसकी display एकदम same AMOLED display की तरह ही लगती है आप देख सकते हो camera में यहाँ पर आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा यह LCD display है या फिर AMOLED display तो guys फिलहाल इसमें LCD HD display का use क्या गया है तो screen मुझे इसकी काफी अच्छी लगी यहाँ पर आपको किसी तरह की कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है visibility मुझे फिलहाल के लिए ठिक ठाक लग रही है बाकी हम outdoor में इसकी visibility टेस्ट भी करेंगे चलिए guys फिलहाल के लिए मैं always on display को off करता हूँ तो guys always on display की एक दिक्कत यह है कि यह आपकी ज़्यादा battery consume करेगा तो फिलहाल के लिए इसे off कर देते हैं और यहाँ पर आपको बहुत सारे feature देखने को मिल जाएंगे एक मिनट मैं इसे back कर लेता हूँ यहाँ पर आपको काफी अच्छा interface देखने को मिल जाएगा तो guys यहाँ पर आप देख सकते हो जिसका user interface कुछ इस तरह का है इसे आप अपने according adjust कर सकते हो यहाँ पर आपको चार option देखने को मिल जाएंगे एक मिनट मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर आपको theme में यह सारी चीज़े देखने को मिलेंगी यह रहा तो guys यहाँ पर आप देख सकते हो 1,2,3,4 यहाँ पर आपको चार option देखने को मिल जाते हैं तो सबसे पहला इसका default है तो मैंने यहाँ पर इसे number 4 फे set कर दिया था बाकी आप यहाँ पर से देख सकते हो यहाँ पर आपको बटन को प्रेस करना है उसके बाद आपको यह सारी चीज़े कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएंगी दोस्तों इस smartwatch से आप call receive तो करी सकते हो लेकिन साथ साथ में आप callback भी कर सकते हो इस smartwatch में आप 20 plus contact save कर सकते हो जो की काफी अच्छी बात है यहाँ पर आपको record, sports, अरे यार इसका screen time काफी ज़्यादा कम है यहाँ पर आप देख सकते हो काफी सारी चीज़े यहाँ पर दी गई है female wellness, heart rate, stress, sleep monitoring, spo2, notifications, alarm, music को यहाँ पर आप control कर सकते हो और weather, camera को भी control कर सकते हो काफी सारे features दिये गए है तो इन्हें मुझे ज़्यादा पताने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर आपको calculator भी मिल जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हो तो जो कि एक बहुत अच्छी बात है स्मार्ट वाच में यह main चीजी तो यार होनी चाहिए ठीक है calling आपकी receive होनी चाहिए और attempt भी call होनी चाहिए और callback भी होनी चाहिए जो कि इस watch में है यहाँ पर आपको calculator मिल जाता है जो कि काफी अची बात है और इस smart watch में आपको game भी देखने को मिल जाएगी मैं आपको game बता देता हूँ यहाँ पर आपको star watch, timer, world clock काफी सारी चीजे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी तो यहाँ पर आपको एक game देखने को मिल जाएगी यहाँ पर आप देख सकते हो यहां पर आप अपना SPO2 चेक कर सकते हैं जिसके लिए आपको sensor का use करना पड़ेगा और इसी किसा साथ आप यहां पर अपना stress level भी चेक कर सकते हो इसी किसा साथ watch में sleep mode भी दिया गया है इसी किसा साथ आपको और भी features देखने को मिल जाएंगे जिसका use कैसे करना है अभी मुझे नहीं पता है तो यार watch को use करने के साथ मुझे पता जल जाएगा तो इस smart watch में आप अपना heart rate भी चेक कर सकते हो थोड़ी देर में मैं आपको चेक करके बताऊंगा यहां पर आपको music को control करने का option भी दिया गया है जी हां गाई इस smart watch से आप अपने phone में music को control कर सकते हो और यहां पर आप अपनी smart watch में भी music को सुन सकते हो यहां पर आपको यह वाला option भी available मिल जाएगा ठीक है तो यहां पर crown से आप watch faces चेंज कर सकते हो तो मुझे यहां पर यह वाला watch face काफी जादा अच्छा लगा तो चलिए गाईज बाकी यहां पर इस watch के sensor को चेक करते हैं क्या यह work करते हैं या फिर नहीं करते हैं तो चलिए गाईज इसका use करते हैं चलिए दोस्तों सबसे पहले हम यहां पर अपना SPO2 चेक करते हैं तो आप यहां पर देख सकते हो यहां पर लिखा गया है measuring please stay still तो हमें यहां पर stay still रहना है तो यह हमारा SPO2 चेक करके बता देगा तो चलिए गाईज देखते हैं यह कितना time लेगा हमारा SPO2 चेक करने में तो यहां पर हम थोड़ा सा wait करेंगे तो गाईज यहां पर आप देख सकते हो 97,98 तो मेरा SPO2 इस watch ने चेक करके बता दिया और गाईज इसी के साथ साथ आप देख सकते हो मेरा stress level यहां पर 68 शो हो रहा है तो इस watch में आप अपना stress level भी चेक कर सकते हो तो चलिए गाईज अपना heart rate भी चेक कर लेते हैं तो यहां पर heart rate का option कहा गया एक minute guys मैं ढून लेता हूँ तो यह रहा यह तो यहां से चेक नहीं होगा एक minute मैं setting में जाके देख लेता हूँ यह तो यहां पर मेरा heart rate पहले से यह शो कर रहा है तो यार heart rate को measure करने का option तो था हाँ guys मिल गया तो चलिए guys यहां पर अपना heart rate भी चेक कर लेते हैं तो guys watch का sensor work कर रहा है चलिए guys देखते हैं हमारा heart rate यहां पर कितना आएगा तो guys हमें यहां पर थोड़ा सा weight करना है तो यह यहां पर show कर रहा है तो guys देख सकते हो 85 यहां पर मेरा heart rate watch ने show कर दिया है तो guys इस watch पर आप अपना heart rate भी चेक कर सकते हो तो guys बाकी इस watch के जो sensor है सही से work करते हैं और हाँ guys आपको अपनी health के लिए इस watch पर depend नहीं रहना है अगर आपको अपने heart rate या फिर SPO2 चेक करना है तो आप यार medical equipment का ही use करना तो चलिए दोस्तो अब हम watch की visibility outdoor में चेक करेंगे इंडोर पर तो हमने काफी चेक कर लिया तो guys हम आच चुके हैं बाहर और इस टाइम में चाया पर खड़ा हुआ हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो चाया में watch की visibility कुछ इस तरह की है काफी ही साफ मुझे दिखाई दे रहा है देखने में हमें कोई भी दिक्कत नहीं है ठीक है और मुझे नहीं पता guys आपको camera में किस तरह से दिखाई दे रहा होगा लेकिन चाया में watch की visibility काफी ज़्यादा सही है तो चलिए guys अब हम धूप में भी चेक कर लेते हैं तो दोस्तो ये थी हमारी boat lunar visitor या फिर boat lunar मिराज आप जो भी कहना चाहो कह सकते हो क्योंकि ये दोनों एक ही smart watches है तो दोस्तो आपको ये smart watch कैसी लगी मुझे तो ये smart watch काफी ज़्यादा अच्छी लगी इसमें आपको सारे feature मिल जाते हैं इसमें आपको always on display मिल जाती है तो मैंने इसी करके ये smart watch ली है और इसके साथ साथ आपको bluetooth calling भी मिल जाती है calculator मिल जाता है 120 plus sports mode मिल जाते हैं और इसी के साथ 700 plus watch faces मिल जाते हैं जो कि काफी सही बात है और इसी के साथ साथ आपको crown में भी 7-8 watch faces मिल जाते हैं तो यार मुझे एक smart watch में यही सारी चीजें सही है बाकी मुझे और कुछ नहीं चाहिए तो मैंने यह smart watch ले ली और guys अगर आपको भी यह feature एक smart watch में चाहिए वो भी इस price segment में तो आप smart watch को ले सकते हैं ऐसी smart watch में कोई भी दिक्ट वाली बात नहीं है बाकी smart watch की use पे मुझे पता चल जाएगा कि यह smart watch कैसी है तो फिलहाल अभी smart watch को लिए जादा time नहीं हुआ है तो अभी तक जो मेरा experience रहा है काफी सही है कोई भी issue मुझे फिलहाल इस watch में नहीं लगा तो guys I hope आपको वीडियो अच्छी लगे होगी वीडियो अच्छी लगे तो यार वीडियो को like share जरूर करना चैनल पे नहीं हो तो यार subscribe कर देना और guys बाकी मिलते हैं next वीडियो में तब तके लिए bye bye यह देखो यार तीन 28 हो चुके हैं तो मुझे पता नहीं यह वीडियो कब तक upload होगी upload होने में थोड़ा time लगेगा edit करने में थोड़ा time लगेगा तो फिर adjust कर लेना और देखो अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया देखो यार बड़े हरामी हो फटा फट से कर दो यार आपके लिए इतनी अच्छी informative वीडियो बना रहा हूं तो subscribe करना तो बनता है यार ठीक है like भी कर देना तो ठीक है guys मिलते है next वीडियो में तब तके लिए bye bye